नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
गोविंदा के ट्विटर हैंडल से हरियाणा में हो रही हिंसा पर एक ट्वीट किया गया था। अब गोविंदा ने खुद सामने आकर उस पर सफाई दी है। गोविंदा ने कहा कि उनका ट्विटर आईडी हैक हो गया था। उन्होंने इसकी शिकायत मुंबई साइबर क्राइम में की है। गोविंदा ने कहा कि वे विवादास्पद मुद्दों पर बात नहीं करते हैं, यहां तक कि वे ट्विटर का ज्यादा इस्तेमाल भी नहीं करते, इसलिए सवाल ही नहीं उठता कि उन्होंने ऐसा कुछ कहा हो। गोविंदा ने कहा कि उन्हें राजनीति छोड़े 18 साल हो गए, इसलिए यह सब करके वे पॉलिटिक्स में दोबारा नहीं कूदना चाहते। गोविंदा 2004 से 2009 के बीच कांग्रेस से सांसद रह चुके हैं। दरअसल हरियाणा के नूंह में 31 जुलाई को विश्व हिंदू परिषद ने ब्रजमंडल यात्रा निकाली थी। दोपहर 1 बजे यात्रा बड़कली चौक पर पहुंची तो कुछ लोगों ने पथराव कर दिया। यहीं से हिंसा की शुरुआत हुई। इस हिंसा में भारी आगजनी हुई, कई गाड़ियों को फूंक दिया गया, कई लोगों ने अपनी जान भी गंवा दी। इस हैक अकाउंट से हरियाणा हिंसा का एक वीडियो शेयर कर लिखा गया, हम लोग कहाँ आ गए। उन लोगों को शर्म आनी चाहिए जो अपने आप को हिंदू कहते हैं और फिर ऐसी हरकतें करते हैं। अमन और शांति बनाएं। हमारा देश लोकतंत्र से चलता है, न कि तानाशाही से। इस ट्वीट के आने के बाद लोग गोविंदा को ट्रोल करने लगे। कई सोशल मीडिया यूजर्स ने बिना सच्चाई जाने गोविंदा को एक तरफा सोच का आदमी करार दे दिया। अब गोविंदा ने इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर कर सब दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया है। उन्होंने कहा, हरियाणा से रिलेटेड मैंने कोई ट्वीट नहीं किया। मैं पिछले कई साल से ट्विटर पर एक्टिव भी नहीं हूं। हो सकता है चुनाव का समय आ रहा है तो किसी ने समझ लिया हो कि मैं किसी पार्टी से आगे आ रहा हूं। हालांकि ऐसा नहीं है। मैं कभी भी ये सब डिस्कस भी नहीं करता हूं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।